मेरी जिन्दगी बंधी हुई सी हो गई थी मैं दिन रात काम काम और काम किया करता था मैं सुबह पाच बज़े काम पर जाता और रात ग्यारा बज़े घर लवटाता था मेरी ड्रिफ इरिगेशन की एजनसी थी मुझे किसानों के यहां दूर दूर तक जाना पड़ता था हर दिन मुझे मोटर साइकल पे 200 किलो मेटर से ज़्यादा घूमना पड़ता था मैं काम में इतना डूब गया था कि मेरे बैटों ने मुझे 6 मैने तक देखा भी नहीं था मैं तेहां रोके दिन और शादियों में भी कभी घर पर नहीं होता था दिन भर काम काम करते करते मैं इतना ठक जाता था कि घर आकर खाना खाते खाते मैं वही सो जाया करता था जादा मोटर साइकल चलाने से मेरी बैकबोन की छे नंबर की हटी घिस गई थी मेरा पूरा शिरिर कापने लगा था मैं अपने परिवार वालों के लिए कुछ भी समय नहीं निकाल रहा था इसलिए हमारे रिष्टों में कड़वाट आ गई थी मेरा एक दोस्त था सुमित वो योगा किया करता था मैं उसके पास योगा की सीड़ी लाने गाया तो उसने मुझे कहा की सीड़ी देखके तुम कुछ भी नहीं कर सकते यहाँ सिद्ध समादी योग का पंदरा दिन का कॉर्स चुरू हो रहा है तुम ओ करो मैंने ओ पंदरा दिन का कॉर्स किया उसके बाद मेरी पूरी जिन्दगी बदल गई लेकिन उस कॉर्स से मुझे और इतना सब कुछ मिला कि मैं ओ शब्दों में बयान नहीं कर सकता उस कॉर्स से मैंने जीवन की ओ सचाया महसूस की मानो मेरा फिर से इस दुनिया में जनम हुआ अब मेरे जीवन पूरा आनंद है मैं चोटा बच्चा बन गया हूँ मैं पंच्यों की तरब सात्वे आस्मान पे उड़ने लगा हूँ मैं मेरा वही काम करता हूँ लेकिन उसमें पूरा आनंद लेता हूँ अब महिने में मैं सिर्फ 20 दिन ही काम करता हूँ और 10 दिन अपने फैमिली के साथ बिताता हूँ अब मेरे बच्चे और मेरी बीवी सब खुश, खुब खेल, कुदा और मस्ती करते हैं